ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली तीन आठ दो हजार तेईस। मीठे बच्चे, याद की यात्रा में टाइम देते रहो तो विकर्म विनाश होते जाएंगे, सबसे मरमत मिट जाएगा, बाप के गले का हार बन जाएंगे। प्रश्न है, गॉडफादर द्वारा तुम बच्चे किन दो शब्दों की पढ़ाई पढ़ते हो? उन दो शब्दों में कौन सा राज समाया हुआ है? उत्तर, गॉडफादर तुम्हें इतना ही पढ़ाता कि हे आत्माएं, शरीर का भान छोड़ो और मुझे याद करो। यह दो शब्दों की पढ़ाई इसलिए पढ़ाई जाती है क्योंकि अब तुम्हें इस पुरानी दुनिया में पुरानी खाल नहीं लेनी है, तुम्हें नई दुनिया में जाना है। मैं तुम्हें साथ ले चलने आया हूँ, इसलिए देह सहित सब कुछ भूलते जाओ। गीत, तुम ही हो माता पिता तुम ही हो। ओम शांति। बच्चे शालिग्राम जानते हैं कि कोई मनुष्य द्वारा हम शास्त्र नहीं सुनते हैं, इसको सत्संग नहीं कहा जाता है, पढ़ाई कहा जाता है। अगर मनुष्यों से पूछा जाए तो कहेंगे कि हम सत्संग में जाते हैं। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, अब तुम बच्चे जानते हो कि निराकार परमपिता परमात्मा यह शरीर धारण कर पाठ बजा रहे हैं। दूसरी पॉइंट, गीता में श्री कृष्ण का नाम डालने से खंडन कर दिया है, अब मनुष्यों को कैसे पता पड़े। तीसरी पॉइंट, भक्ति भी बहुत समय से परमात्मा की होनी चाहिए क्योंकि ऊंच ते ऊंच वह है, उनकी पूजा पहले शुरू होती है। चौथी पॉइंट, सपूत बच्चे सदैव गले का हार बनते हैं, बाप भी खुश होते हैं। पांचवी पॉइंट, अनेक प्रकार के हठ योग करते हैं, उनको योग नहीं कहा जाता है। छठवीं पॉइंट, मनुष्य स्कूल में पढ़ते हैं, उसमें धक्के खाने की कोई बात नहीं रहती है, कोई ना कोई इम्तिहान पास करते हैं। सातवीं पॉइंट, हे आत्माएं, इस शरीर का भान छोड़ो, इस पुराने शरीर को छोड़ना है।
आठवीं पॉइंट। बाप कहते हैं कि सिर्फ मुझे याद करो और कोई भी तरफ बुद्धि ना जाए। याद रखना है अंतकाल जो पुत्र सिमरे, अगर किसी को भी याद किया तो फिर वह जन्म लेना पड़ेगा। नवीं पॉइंट। जैसे गर्भ जेल में धर्मराज के द्वारा तुमको सजा दिलाता हूँ, त्राई त्राई करते हो कि हम माफ़ी मांगते हैं, फिर ऐसे पाप नहीं करेंगे। बाहर निकलने से फिर पाप करने लग पड़ते हैं। दसवीं पॉइंट। मनुष्य तो फादर टीचर सदगुरु हो ना सके। फादर है और टीचर भी हो सके, गुरु हो नहीं सकते, सो भी वह जिस्मानी विद्या। यह बाबा तो एकदम स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। कोई भी बात समझो तो हजार बार पूछो। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, सपूत आज्ञाकारी बन विजयी माला में पिरोना है। बाप को अपना ककपन दे बलिहार हो, सबसे मरम्मत मिटा देना है। दूसरी पॉइंट, अंत काल में एक बाप की ही याद रहे, उसके लिए और सबसे बुद्धि योग तोड़ निरंतर बाप की याद में रहने का पुरुषार्थ करना है। वरदान है आज का, सर्व खजानों को स्वयं में समाकर दिल शिकस्त पन व ईर्ष्या से मुक्त रहने वाले सदा प्रसन्नचित्त भव। बाप दादा ने सभी बच्चों को समान रूप से सब खजाने दिए हैं, लेकिन कोई उन प्राप्तियों को स्वयं में समा नहीं सकते। वह समय पर कार्य में लगाना नहीं आता तो सफलता दिखाई नहीं देती। फिर स्वयं से दिल शिकस्त हो जाते हैं, सोचते हैं शायद मेरा भाग ही ऐसा है। उन्हें फिर दूसरों की विशेषता व भाग को देख ईर्ष्या उत्पन्न होती है। ऐसे दिल शिकस्त होने व ईर्ष्या करने वाले कभी प्रसन्न नहीं रह सकते। सदा प्रसन्न रहना है तो इन दोनों बातों से मुक्त रहो। स्लोगन है आज का, स्वार्थ के बिना सच्चे दिल से सेवा करने वाले ही सच आत्मा है। ओम शांति।